So hey guys welcome to AppSolution Tech तो दोस्तो बहुत सारे लोगों को problem आती है कि उनको watch time पता नहीं होता है कि अपने YouTube channel पे कितना watch time हुआ है क्योंकि उस पे एक problem आ जाती है जब भी आप अपने creator studio YouTube studio में जाते हो तो आपको वहाँ पे दो तरह के watch time आ जाता है एक तो life time आ जाता है और दूसरा उसी के साथ आपको जब आप earning पे जाओगे तो वहाँ पे आपको दूसरा watch time दिखाएगा अगर आपको analytic में आपको 300 watch time हो जाएगा तो वहाँ पे जब आप earning में जाओगे तो आपको वहाँ पे 500 ही दिख जाएगा तो हम आपको बताएंगे जो कि आपको 4000 गंटे YouTube चनल को मोनेटराइज करने के लिए लाना है आपको वह earning में आना चाहे बिलके analytic में नहीं आना चाहे और आपको वह watch time लगबग 365 दिन में आना चाहे life time नहीं आना चाहे life time में आपको बहुत सारा watch time आजाएगा आपको ये देखना है कि आपको पिछले एक साल में कितना watch time आएगा तो उसी को आपको 4000 लाना है तो वही आपको 4000 गंटे लाना है पिछले एक साल में जब आपने YouTube सिटाट किया तो उसके बाद आपकी चनल कितने हुए हैं और आपको विवस भी कितने हुए है YouTube वीडियो को टैग्स थमनेल या कुछ भी इसमें लगाने के लिए या अपना watch time देखने के लिए आपको इस वाई टी सिटेडियो को डाउनलोड करना होगा ये है YouTube की एक official एब जिसे आप editing कर सकते हो इसमें पूरा watch time की तो यहां पर उपर आता है channel analytics में watch time तो इस पर click करने के बाद यहां पर फिर से click करने के बाद यहां पर आपको आता है last 28 days तो यहां पर अगर आप lifetime देख लोगे तो यहां पर मेरे 835 lifetime watch hour हुआ है तो इसके साथ अगर आपको last 365 days में देखना होगा जैसे आपकी channel monitorize हो ज देखना है और यहां पर आपको top content बहुत सारा options बहुत सारे यहां पर आपको audience content बहुत सारा आपको return viewers पूरी channel की जानकारे आपको बता देगा तो इसके साथ यहां पर आपको अरन में जाना है यहां पर आपको watch time दिखाएगा सबसे पहले इसके लिए YouTube channel monitorize के लिए आपको 400 गंटे लाने है जो कि के यहां पर मैंने 530 गंटे अभी complete किये है या तो आपको इन तीनों में से दो fill करने हैं तो इस तरह से यहां पर आता है watch time 529 hours तो आप देख सकते हैं यहां पर 529 hours और अगर मैं यहां पर जाओं अपने dashboard में इसके बाद मैं यहां पर अपना watch time देख जाएगा तो यहां पर मैं जाता हूं last 65 days तो यहां पर 588 hours याने के 50 गंटे 55 गंटे ज्यादा दिखा रहा है तो आपको इसमें द्यान नहीं देना है बिलकि आपको यहां पर अरन के section में द्यान देना है कि आपको यहां पर कब 4000 गंटे आ जाएंगे तो उसके बाद आपकी चैनल मॉनिटराइज हो जाएगी उसके बाद आपको यह बहुत सारे option देखने को मिल जाएंगे जिससे आप YouTube से पैसा कमा सकते हो तो यह है हमारी YouTube चैनल आप हमारे YouTube चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और Facebook पे भी follow कीजिए बता देंगे हम आपको बहुत सारे टेक वीडियो जाएंगे हमारे ठीजिए यह दूनक 텅 प्रिश घिला मॉनिए और दो